Hey guys, welcome back to Power Drag. आज की डेट में Hyundai हमारे इंडियन मार्केट के अंदर एक मशहूर पॉपुलर ब्रांड बन चुकी है। हालांकि लोग लेना भी पसंद काफ़ी ज़्यादा करते हैं। इसको मशहूर बनाने के पीछे, पॉपुलर बनाने के पीछे सिर्फ इनकी एक मतलब कह सकते हैं कि उसी गाड़ी का हाथ, पैर, टायर सब कुछ मतलब उसी का है, जिसका नाम है the ultimate SUV Hyundai Creta. आज की डेट में क्रेटा से ज़्यादा बढ़िया बिकने वाली गाड़ी Hyundai की कोई भी नहीं है। और दूसरा, आप देखो Hyundai को पता है कि इंडियंस की किस चीज़ को टारगेट करना है, तो उस हिसाब से Hyundai गाड़ी भी अच्छी निकाल ली है, इस बात में खैर दो राय तो नहीं ही है। तो आज हम देखेंगे Hyundai की तरफ से आने वाली कुछ न्यू बढ़िया सी अपकमिंग गाड़ियां जो कि आप लोगों को ज़्यादातर 2021 के अंदर ही देखने के लिए मिलने वाली हैं। तो फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं और सीधा बात करते हैं आज की लिस्ट में जो जो गाड़ी आपको मैं दिखाऊंगा उनके बारे में। और वीडियो अच्छा लगे तो यार एक छोटा सा लाइक ठोक के जरूर जाना। नंबर फर्स्ट कार है Hyundai Alcazar. Alcazar नहीं समझ में आ रहा कौन सी है, तो आप लोग ऐसा बोल लो सीधा Creta six seater, Creta seven seater. Basically Creta का जो मतलब आपका एक एक्सटेंडेड वेरिएंट है, एक्सटेंडेड वर्जन है, वो 6 अप्रैल 2021 को Hyundai launch करने वाला है। कुछ दिनों बाद, एक दो महीने के बाद आपको ये गाड़ी शोरूम्स पे भी देखने के लिए मिल जाएगी। और इस गाड़ी के अंदर कैसे लुक्स वगैरह, फीचर्स वगैरह आने वाले हैं, वो आज इस वीडियो में हम लोग बात कर लेते हैं। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करी जाए तो लगभग मान के चलो 11 लाख रुपए से लेकर 17 लाख रुपए तक इसकी एक्स शोरूम प्राइसिंग रहने वाली है। इंजन्स, ट्रांसमिशन सेम क्रेटा वाले आने वाले हैं, तीनों engine 1.4 turbo petrol, 1.5 naturally aspirated petrol और 1.5 डीजल। पावर फिगर भी सेम रहेंगे। और जो ट्रांसमिशन है 6 speed manual, 6 speed automatic, IVT, 7 speed DCT, मतलब सारी ही भर भर के ट्रांसमिशन में और इंजन्स में तो आपके पास बहुत ही सारी चॉइस है। आराम से इत्मीनान से विचार कर लो कि क्या आपकी रिक्वायरमेंट है, आपको कौन सा इंजन इनमें से उठाना चाहिए। अब अगर फीचर्स की बात करी जाए तो इसके अंदर आप लोगों को सारी ही चीज़ें मिलेंगी जो क्रेटा में आती हैं, क्योंकि ऐसा कोई फीचर मेरे हिसाब से है नहीं जो क्रेटा में इन लोगों ने छोड़ रखा है जिस प्राइस पॉइंट पे इस गाड़ी को ये बेच रहे हैं। आपको देखो फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिल जाएगा, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स हो गए, क्रूज कंट्रोल 10.25 इंचेस तक की screen, Android Auto, Apple CarPlay वो भी वायरलेस वाला, एयर प्योरीफायर, स्मार्टफोन, आपका वायरलेस मोबाइल फ़ोन चार्जर आ जाएगा, कूल्ड ग्लो बॉक्स आ जाएगा, एयर वेंटिलेटेड सीट्स आ जाएंगी। तो मतलब फीचर्स को लेकर तो सभी कुछ है। और इसके अंदर जो सबसे दो बड़ी मतलब हाईलाइट्स रहेंगी, एक तो इसमें सिक्स सीटिंग की लेआउट रहेगी, एक सेवन सीटिंग की लेआउट रहेगी। दूसरी बड़ी हाईलाइट्स रहेगी इसके अंदर जो टायर है वो जहाँ तक है एक इंची के बड़े होंगे, मतलब क्रेटा में सत्रह, इसमें अट्ठारह इंची के आपको अलॉय व्हील देखने के लिए मिलेंगे। दूसरा इसकी फ्रंट की ग्रिल में थोड़ा सा डिफरेंस मिलेगा और जो पीछे इसकी अल्काजार की ब्रांडिंग है वो आपको क्रोम में देखने के लिए मिल जाएगी। और उसके अलावा आपको अल्काजार की जो सेकंड रो है वहाँ पे अगर आप सिक्स सीटिंग वाला लेंगे तो आपको arm rest, cooled glove box वगैरह वो सारी चीज़ें भी आने वाली हैं। सेफ्टी वाइज आपको ऑल डिस्क ब्रेक भी देखने के लिए मिलेंगे, बट अभी मैं वेरिएंट आपको क्लैरिफिकेशन करके नहीं बता सकता हूँ कि किस किस के अंदर आपको ऑल व्हील डिस्क ब्रेक होगा या फिर क्या वेरिएंट डिस्ट्रीब्यूशन रहने वाला है। हालांकि जो इसका जो वेरिएंट डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा आप लोग मान के चलो सेम क्रेटा जैसा ही रहेगा, ई एक्स जैसे मतलब जैसे उसके अंदर आता है ई आता है, फिर आपका ई एक्स हो गया, फिर एस एक्स वगैरह जैसे उसमें आता है सेम वैसे ही इसके अंदर भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
अब चलते हैं, देख लेते हैं hyundai की दूसरी गाड़ी। Second car is Hyundai A X one. Basically ये hyundai की एक माइक्रो एसयूवी है। देखो आज की डेट में हर कंपनी एक चीज़ की तो होड़ में है, होड़ में कह सकते हो या फिर भेड़ चाल कह सकते हो कि अगर किसी कंपनी ने कोई डिफरेंट प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया तो हमें भी वो लॉन्च करना है, या फिर अगर किसी कंपनी ने एक न्यू फीचर दे दिया तो आने वाली हमारी अगली गा-, अगली गाड़ी के अंदर ये फीचर होना ही चाहिए। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मारुति सुजुकी ने अपनी एस्प्रेसो एक माइक्रो एसयूवी लॉन्च करी थी, तो उसके कंपटीशन में टाटा ने अपनी एच बी एक्स को निकाल दिया, जो कि आने वाले एक से दो महीने के अंदर अंदर आपको मिल जाएगी। फिर जब hyundai ने देखा कि भाई इन दोनों कंपनियों ने गाड़ी निकाल दी तो मुझे भी अपनी निकालनी चाहिए, क्योंकि भाई सेगमेंट में अगर एक आधा कॉम्पिटिटर ना हो तो फिर भाई लोगों के पास ऑप्शन नहीं रहता, मोनोपोली हो जाती है। तो वहाँ पे भाई कंपनी एकदम फटाफट दिमाग चलाती है, मस्त मस्त डिज़ाइन विज़ाइन बनाती है और फटाक से गाड़ी को लॉन्च कर देती हैं। तो देखो जो ये ए एक्स वन आने वाली है ये उन लोगों को टारगेट करेगी जिनको थोड़ा सा कम प्राइस में एस यू वी वाली फील चाहिए और मतलब बढ़िया परफॉर्मेंस ओरिएंटेड इंजन और स्मूथ में स्मूथनेस और रिफाइनमेंट चाहिए, और बिल्ड क्वालिटी मारुति से थोड़ी सी इसकी आपको बेटर देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि एस्प्रेसो के तो जीरो स्टार है, एच बी एक्स बहुत सॉलिड होगी, ये उन दोनों के बीच में आएगी कहीं पे, ठीक है। अब अगर मैं इसके अंदर इंजन की बात करूँ तो 1.1 लीटर का 68 पी एस पावर निकालने वाला सेंट्रो वाला इंजन भी आएगा इसके अंदर, और एक 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड भी आएगा जो कि 85 पी एस निकालेगा। इस गाड़ी के अंदर बहुत तगड़े फीचर्स की एक्सपेक्टेशन मत करना, सनरूफ वगैरह, क्योंकि ये एक वैल्यू फॉर मनी गाड़ी रहने वाली है। लगभग 5 लाख रुपए से लेकर 6-7 लाख रुपए तक इसकी प्राइसिंग रहेगी, और जो फेस्टिव सीजन आ रहा है ना उससे आपको थोड़ा सा पहले ये गाड़ी देखने के लिए मिल भी जाएगी। तो काफ़ी एक अच्छी गाड़ी हो सकती है, इस गाड़ी को लेकर कोई किसी भी तरीके का डाउट है नहीं, क्योंकि यार भाई देखो एक छोटी गाड़ी है, कॉम्पैक्ट कार है, और अगर आप थोड़ा मतलब मेट्रो सिटीज़ से बिलोंग करते हैं, क्योंकि वहाँ पे ट्रैफिक जैम वगैरह काफ़ी हद तक मिल जाता है, तो वहाँ पे हर कोई सोचता है कि यार छोटी गाड़ी ले लेता हूँ, वो थोड़ा सा बेस्ट और थोड़ा सेंसेबल डिसीजन रहता है। तो अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो मेक श्योर आने वाले फेस्टिव सीजन में ले सकते हैं, और स्पाई शॉट्स भी इसके काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं टेस्टिंग के दौरान।
Next.
Car is Hyundai Nexo. आप लोग अगर ऑटो एक्सपो 2020 के अंदर गए होंगे या फिर अगर आप लोगों ने वीडियोस वगैरह देखी होंगी तो hyundai ने इस गाड़ी को ऑटो एक्सपो के अंदर खड़ा कर रखा था। इसका एक ब्लूइश कलर था, थोड़ा मतलब ग्रे ब्लू कुछ ऐसा सा ही कलर खड़ा हुआ था, मुझे प्रॉपर ध्यान नहीं है, मैंने देखा था इस गाड़ी को खड़ी हुई। अब अगर एक मैं इसके लुक्स के बारे में बात करूँ, पर्सनली जो मेरा ओपिनियन है, मैंने जब इस गाड़ी को फ्रंट से देखा तो देखने में आप कह सकते हैं कि बहुत तगड़ी अपीलिंग नहीं लगी थी, बट जो उसका रियर है भाई अल्टीमेट है भाई, रियर देख के तो मज़े से आ गए थे, मतलब जो लाइट्स वगैरह हैं बहुत ही तगड़ी हैं। हालांकि ये ना तो इलेक्ट्रिक गाड़ी है, ना तो ये पेट्रोल कार है, ना तो ये डीजल कार है, और ना ही ये सीएनजी कार है, तो फिर ये कौन सी गाड़ी है गाइज? ये है एक हाइड्रोजन कार। अब आप लोग ये लगा लो कि भाई अभी इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ तो हमारे इंडिया के अंदर इतनी सक्सेसफुल है नहीं, तो हाइड्रोजन के तो आने के भी दूर दूर तक सवाल है नहीं। आप लोग मान के चलो ये गाड़ी तो 2022 के मिड के बाद कहीं सोचा जा सकता है कि इसको इंडिया में लाना है या नहीं लाना है। hyundai कुछ यूनिक करने के लिए इस गाड़ी को इंडिया के अंदर 110% उतार सकता है, क्योंकि इस गाड़ी के अंदर भाई बहुत ही एडवांस फीचर्स देखने के लिए मिलने वाले हैं। जैसे कि आप लोगों को एडवांस ड्राइविंग असिस्टेंट, हाँ असिस्टेंट सिस्टम देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि टेस्ला की कार्स के अंदर ऑटोमेटिकली चलती रहती है ना अपने आप बिना ड्राइवर के वो वाले सिस्टम। इस गाड़ी को आप हाइड्रोजन से चला सकते हो और 5 मिनट के अंदर इसकी जो हाइड्रोजन है प्रॉपर रिफिल हो जाएगी और फिर इसको लेके मस्त भगा सकते हो। तो वो एक बहुत सही चीज़ है कि मतलब इसकी मतलब आप कह सकते हैं ना रीजन मतलब चार्जिंग का जो सिस्टम है बहुत ही ज़्यादा फास्ट है।
दूसरी चीज़ इसकी जो प्रॉपर मैं आपको टेक्निकल लैंग्वेज में नहीं बताऊंगा कि मतलब इसमें कैसे चलती है, क्या सीन है क्या नहीं। आप लोग मान के चलो कि ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव रहने वाली है, जैसे आपकी ईवी कार रहती है सेम वैसी, मगर इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को परफॉर्मेंस भी एकदम टॉप नॉच की देखने के लिए मिलेगी। और ये कार एक प्रॉपर एयर प्योरीफायर का काम करने वाली है। इसके अंदर जितनी भी हवा आएगी पूरी की पूरी प्योरीफाई हो गई आएगी, जो एसी की डक्ट से आपको इंटीरियर में मिलने वाली है। और उसके अलावा इसके अंदर आपको सारे ही टाइप के फीचर मिल जाएंगे, चाहे वो कनेक्टेड कार के हों, चाहे इसके अंदर आप लोगों को अपना एंड्रॉयड ऑटो चलाना हो, ब्लूटूथ चलाना हो, या फिर आपको इसके अंदर कुछ भी काम करना हो, आपको इसके अंदर सब कुछ एक्सेस कर सकते हैं। इंफोटेनमेंट के अंदर आप लोग को अपना नेटफ्लिक्स देखना है, यूट्यूब देखना है, तो वो सारी चीज़ें भी देख सकेंगे। और आप लोग अगर चाहें तो वहाँ पे power drag की अच्छी अच्छी वीडियोज़ भी देख सकते हैं। <laughs> उसके लिए सब्सक्राइब करना पड़ेगा, आप लोग चाहो तो कर लो भाई, नीचे की तरफ ही बटन है, ज़्यादा दूर नहीं है। तो नेक्स्ट एक अच्छी गाड़ी हो सकती है, हालांकि अगर ये 2022 तक इंडिया में आती है तो। अभी इसका देखो मैं आना का कुछ कंफर्म कह नहीं सकता हूँ कि क्या पता भाई hyundai plant drop भी कर दे, क्योंकि अभी पहले ईवीज़ के ऊपर हर कोई कंपनी फोकस कर रही है, तो वो एक रीज़न है। अब चलते हैं आगे, देख लेते हैं आज की लिस्ट की हमारी नेक्स्ट कार। नेक्स्ट गाड़ी तो ऐसी है भाई, hyundai से हाथ पैर जोड़ के रिक्वेस्ट है, बस जल्दी से जल्दी इस गाड़ी को इंडिया में hyundai एक बार लॉन्च कर दे। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ भाई, बहुत से लोग जो 40-45 लाख रुपए में गाड़ी खरीदते हैं ना फॉर्चूनर, हालांकि भाई देखो फॉर्चूनर का एक अलग क्रेज़ है, अलग उसका प्यार है। मैं किसी भी फॉर्चूनर लवर को मतलब ये नहीं कह रहा कि वो बेकार गाड़ी है, मतलब मैं एक बात बता रहा हूँ कि जिस हिसाब से आज की डेट में लोग थोड़ा फीचर्स को ज़्यादा पसंद करते हुए, एक परफॉर्मेंस हो गई, फीचर्स हो गए, खैर इतनी बड़ी गाड़ी में माइलेज तो कहाँ ही देखी जाती है, और एक लुक्स हो गए, तो वो सारी चीज़ें मेरे हिसाब से ये गाड़ी भाई कहीं ना कहीं फुलफिल कर देती है hyundai Palisade। Palisade लगभग 40 लाख रुपए के अंदर इंडिया में लॉन्च होगी और ये गाड़ी भी आपकी 2022 तक इंडिया के अंदर आ सकती है। कुछ सूत्रों से पता चला या फिर आप लोग कह सकते हैं कि कुछ रूमर्स से पता चला है कि ये गाड़ी इंडिया में आपको देखने के लिए मिल सकती है 2022 के आप लोग फर्स्ट क्वार्टर में मान के चलो। और इसके अंदर आप लोगों को 7 सीटिंग हो गई, 8 सीटिंग हो गई, काफ़ी बढ़िया बढ़िया लेआउट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। स्पेस इसके अंदर भर भर के, और आपको इसके अंदर मर्सिडीज़ की तरह सेपरेट सनरूफ देखने के लिए मिलेंगी। गाड़ी के अंदर प्रॉपर एयर वेंटिलेशन मिलेगा फर्स्ट रो में, सेकंड रो में, और आपको गाड़ी के अंदर trio zone, automatic climate control भी देखने के लिए मिलेगा। इलेक्ट्रॉनिक सीट्स मिलेंगी विद लंबर सपोर्ट, लगभग आपको ten way adjustable, sorry twelve way adjustable इसके अंदर आप लोगों को ड्राइवर साइड और को ड्राइवर साइड वाली इलेक्ट्रॉनिकली सीट्स मिलेंगी। आपको गाड़ी के अंदर 20 इंचेस तक के क्रोम एलॉय व्हील देखने के लिए मिलेंगे, मेमोरी सीट्स का फंक्शन मिलेगा, और उसी के साथ आप लोग इसके अंदर अपने अकॉर्डिंगली अपनी थाई का भी जो आप कह सकते हैं ना कंफर्ट वगैरह एडजस्ट करना है, वो सारी चीज़ें आप इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हैं। तो भाई देखो फीचर्स वाइज तो इस गाड़ी के अंदर किसी भी तरीके की दिक्कत है नहीं है। आपको सेपरेट एसी डक्ट्स मिल जाती हैं जिससे कि आप लोग अपना एयर फ्लो वगैरह कंट्रोल कर सकते हो। पायलट सीट्स का ऑप्शन भी आता है इस गाड़ी के अंदर, और उसी के साथ आपको इसके अंदर 7 सीटिंग और 8 सीटिंग की लेआउट भी मिल ही जाती है। तो ओवरऑल भाई मेरे हिसाब से तो ये ज़बरदस्त पैकेज हो सकता है। अगर आप लोग सोचते हो कि हाँ भाई पहले सीट आपको लेनी चाहिए और अभी आपका थोड़ा प्लान व्लान बन रहा है, तो मेक श्योर आप थोड़ा सा इंतज़ार करके देखो, आपको जल्दी ये गाड़ी भी इंडिया के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। क्योंकि आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा ग्रोइंग सेगमेंट, सेगमेंट नहीं कहूँगा मैं, ग्रोइंग ऑटोमोबाइल सेक्टर कह सकते हैं कि इंडिया में भाई ऑटोमोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रहा है। अब चाहे वो प्रॉफिट में हो या लॉस में हो, मगर हर कंपनी आ रही है तो it means भाई ग्रो कर रहा है, हर कंपनी इंटरेस्ट दिखा रही है अपने इंडिया के अंदर, जो कि एक हम इंडियंस के लिए बहुत बड़ी प्राउड वाली बात है।
अब चलते हैं आगे, देख लेते हैं आज की लिस्ट की हमारी नेक्स्ट और last car. Next car is Hyundai i twenty N line. Basically अभी हाल ही में कुछ रूमर्स मिले हैं जिनसे पता चला है कि hyundai की जो आई ट्वेंटी है काफ़ी अच्छे भाई बढ़िया वाली इसकी थर्ड जनरेशन को लॉन्च करा है। इसको काफ़ी लोग पसंद भी कर रहे हैं, ना पसंद भी कर रहे हैं, मिक्स्ड ओपिनियन आ रहे हैं इसके लिए। हालांकि मुझे तो पर्सनली भाई इसके लुक से कोई दिक्कत है नहीं, मुझे तो बढ़िया लगती है आगे से भी पीछे से भी, ऐसा भाई मेरा मानना है। अब आप लोगों को कैसी लगती है I don't know, comment करके बता देना। अब जो लोग भाई थोड़े परफॉर्मेंस के ओरिएंटेड होते हैं या फिर एंथुजियास्ट होते हैं, जिनको लगता है कि भाई गाड़ी में अगर एक्सेलरेशन करा है तो भाई गाड़ी गोली की तरह निकलनी चाहिए, बस निकलनी चाहिए, अगर नहीं निकलती तो उनको गाड़ी लगती है बेकार, उन्हें चलाने में बिल्कुल मज़ा नहीं आता। तो भाई उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, hyundai अपना पहली बार एन लाइन वेरिएंट इंडिया के अंदर लॉन्च करने का प्लान कर रहा है, क्योंकि एन लाइन ग्लोबली तो आता है, आई ट्वेंटी का भी आता है, आई टेन का भी आता है, आई थर्टी का भी आता है, बट आई ट्वेंटी का एन लाइन वेरिएंट इंडिया में आएगा। प्राइसिंग रहेगी लगभग 12 लाख रुपए के आसपास। 2021 के आखिर तक आपको गाड़ी देखने के लिए मिल जाएगी। 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल वाला इंजन आएगा, बट वो पावर बना के देगा आपको 120 पीएस की, और सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आएगा, क्योंकि जितने भी बेहतरीन वाली परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गाड़ी होती है वो ऑटोमेटिक में, आईएमटी में या आईवीटी, इन सब ट्रांसमिशन के साथ कभी नहीं आती है, सिर्फ और सिर्फ मैनुअल में आती है। तो ये भी आपको मैनुअल में देखने के लिए मिल जाएगी। टॉप वेरिएंट होगा, सारे फीचर देखने के लिए मिलेंगे जो अभी करंट आई ट्वेंटी के अंदर आ रहे हैं। तो बस ऐसा ही था कुछ आज का वीडियो, अच्छा लगा हो तो लाइक ठोकना है।